वो जो होती है ना ट्रीटमेंट मेले बाबू ने, मेले बाबू ने, रियलिटी में मेला बाबू कुछ होता ही नहीं है। आपको पता है पति पत्नी के बहुत सारे जोक्स बनते हैं, बहुत ज़्यादा हंसी मजाक होती है, पत्नियां ऐसी होती हैं, तो आपको क्यों लगता है कि पत्नियां ऐसी होती हैं? क्योंकि आपने अपने आप को खुद इतना ज़्यादा डिग्रेड किया हुआ है अपने पति के सामने। बहुत ज़्यादा दिल खोल के अपनी सारी जो कह सकते हैं ना हंड्रेड परसेंट राज अपना सब कुछ आपने बक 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 सब कुछ कह दिया है। ना आपकी बात की वैल्यू रही है उनके सामने, ना कुछ रही है। और इनफैक्ट आपने देखा होगा कि हस्बैंड जो होते हैं मोस्टली अपने जो सीक्रेट्स होते हैं, अपने जो जो भी चीज़ें हैं, अगर उनके साथ कुछ गड़बड़ हो गई, अच्छी हो गई, वो हर एक चीज़ें आपको नहीं बताते हैं। उसका सिर्फ यही ये हो सकता है, रीज़न हो सकता है कि वो उतने ओपन माइंडेड नहीं है, लेकिन उसी तरह से उनके अंदर जितनी मैच्योरिटी है शायद आपके अंदर उतनी मैच्योरिटी नहीं है, जिसकी वजह से भी कई बार आप मजाक की पात्र बनती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताने वाली हूँ जो कि आप अपने मैच्योरिटी को थोड़ा सा दर्शा सकती हैं, बढ़ा सकती हैं। जो चीज़ें हो गई या हो गई ख़त्म करो, लेकिन अगर आपकी शादी होने वाली है आप अपने नींव को पहले से ही स्टार्टिंग से ही मजबूत बनाइएगा। ऐसा मत करिएगा कि बहुत ज़्यादा बच्चे की तरह रहना, मेले मेले बाबू ने थाना थाया। हम खुद ही अपने आप को डिग्रेड करते हैं तो सामने वाला मजाक उड़ाएगा ही उड़ाएगा, सामने वाला जोक करेगा ही करेगा, पति पत्नी के मीम्स बनेंगे ही बनेंगे। मत इतना ज़्यादा ये करिए। प्यार मोहब्बत सब अपनी बात है, लेकिन आफ्टर थर्टी आपको खुद रियलाइज़ होगा कि इंसान को इज्जत देना, इंसान को रिस्पेक्ट देना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जितना अगर आप बहुत ही बिछ जाओगे अपने हस्बैंड के साथ, अपना सारा अस्त्र शस्त्र आपने त्याग दिया है, सिर्फ और सिर्फ डेडिकेशन आप सिर्फ और सिर्फ हस्बैंड के ऊपर लगा रही हैं, पलट करके जवाब आपका हस्बैंड ही आपको देगा, क्योंकि आपने उसको इतनी छूट दे रखी है कि वो कुछ भी बोल सकता है आपको और आपके ऊपर जोक्स भी बन सकते हैं, हंस भी सकते हो आप, क्योंकि हम ही लोग हैं जो जोक्स बनाते हैं, हम ही लोग हैं जो जोक्स के पात्र बनते हैं। तो आप ये बात को समझिए, इसकी ग्रेविटी को समझिए कि आप जो भी बातें बोल रहे हैं उसमें मैच्योरिटी झलकनी चाहिए। पहली चीज़ क्या है, मैच्योरिटी झलकने के लिए आप जो भी बातें बोले, चाहे आप जैसे कि मान लीजिए कि आपको अपने प्यार का इजहार ही करना हो, उसका एक प्रॉपर तरीका होता है, बिल्कुल बच्चा बन करके। अगर मान लीजिए कि आप थर्टी ईयर की आपकी एज हो गई है, ट्वेंटी फाइव ईयर की एज हो गई है, ट्वेंटी सेवन ईयर की एज हो गई है, अपने आप को बच्चा ट्रीट करना बंद कर दें। वो जो होती है ना ट्रीटमेंट, मेले बाबू ने, मेले बाबू ने, रियलिटी में मेला बाबू कुछ होता ही नहीं है। सामने वाला पर्सन आपको अभी प्यार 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 जता रहा है, लेकिन उसको भी एक मैच्योर इंसान या मैच्योर लेडी चाहिए जो कि उनके घर को संभाल सके, उनके परिवार को देख सके, बच्चों की देखभाल कर सके। बहुत ज़्यादा इमेच्योर टाइप का बिहेवियर आपका रहेगा तो वो कहीं ना कहीं आगे चल के प्रॉब्लम होने वाली है। जिनकी शादी नहीं हुई है वो कान खोल के ये सारी बातें ज़रूर सुन लें।
दूसरी चीज़ क्या होती है कि अपने आप का जो जो भी स्किल है, जो भी आपकी प्रोफिशिएंसी है, चाहे वर्किंग वुमेन हो, बाहर जाके आप काम करती हो या घर में आप अपने घर को अच्छी तरह से संवारती हैं, उनमें आपकी स्किल दर्शाना या स्किल में दक्षता हासिल करना वो ज़रूरी है। अगर आप हाउसवाइफ ही हैं, आप प्रॉपर तरीके से खाना बनाना सीखिए, आप प्रॉपर तरीके से कुछ काम करना सीखिए जहाँ पर आपकी बचकानी हरकत ना सामने आए। मतलब आप बच्चे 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 बच्चे, कितना ट्रीटमेंट आपको बच्चा वाला चाहिए। कंफर्ट जोन कुछ होता ही नहीं है, क्योंकि जो चीज़ें मान लीजिए कि तेईस साल की लड़की है, पच्चीस साल की लड़की है, उनको लगता है कि नहीं नहीं अभी तो मेरी एज ही क्या है, चलो चलो कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यही लोग हैं जो आपको उठ के ताने मारेंगे। तो अपनी मैच्योरिटी साबित करने के लिए एटलीस्ट आपको अपने स्किल के ऊपर कंट्रोल होना चाहिए, इतनी दक्षता होनी चाहिए कि जो आप हैं वो आपकी स्किल आप में दिखाई दे। चाहे अगर आप वर्किंग वुमेन हो तो वहां पर भी आपको पता हो कि हाँ मैं बाहर में क्या हूँ। अगर घर में आप मेला बाबू मेला बाबू कर रही हैं, लेकिन हाँ बाहर में भी आपकी दक्षता अगर है, वहां पर आपने स्किल अपनी दिखा ली, आप कोई मैनेजर हैं, आप कोई बहुत अच्छे पद पे हो, तो वहां पर जो एक लेवल होता है ना कि जब आपका पति ही आपको खुद रिस्पेक्ट करेगा, उस नज़र से उस मैच्योरिटी को आपको हासिल करना है। तीसरी चीज़ है, सिर्फ और सिर्फ मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि सिर्फ अपने स्किल के ऊपर आपको ध्यान देना है, प्यार मोहब्बत नहीं जताना है, लेकिन हंड्रेड परसेंट किसी भी पर्सन को हंड्रेड परसेंट देना बंद कर दीजिए, चाहे वो खुद का ही पति क्यों ना हो। एक से दो परसेंट अगर अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के नाम पे या फिर सेल्फ अपना जो एक कह सकते हैं ना इंटरेस्ट कह सकते हैं, उसके नाम पे अगर आपने बचा लिया, आपके लिए बहुत बड़ी जीत होगी। क्योंकि जब हंड्रेड परसेंट हम बिछ जाते हैं किसी सामने वाले के ऊपर कि नहीं जो तुमने कहा तुम ही हो माता, तुम ही हो पिता हो, हमने उसको हर एक चीज़ अपनी लाइफ की बता दी, वो इंसान आपके ऊपर रूल करेगा ही करेगा। तो किसी को अपने लाइफ के ऊपर रूल ना करने दे। लाइफ दोनों की है, पति पत्नी एक रिश्ता है, बाकी रिश्ते इसके सामने ऐसा नहीं है कि फीके पड़ गए हैं, बाकी रिश्तों को भी तवज्जो दे। आप एक चीज़ नोटिस कर लीजिए, मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ एक सवाल पूछना चाहती हूँ। हस्बैंड जो होते हैं क्या वो अपनी फैमिली को किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे छोड़ सकते हैं? इवन चलो फैमिली तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात हो गई, अपने फ्रेंड्स को भी वो नहीं छोड़ते हैं। लेकिन जो लेडीज़ होती हैं अपनी पक्की सहेलियों को छोड़ देंगी, अपने जो पक्के अच्छे वाले दोस्त होते हैं उनको छोड़ देती हैं शादी के नाम पे, उनको छोड़ देती हैं घर परिवार की जिम्मेदारी के नाम पे। इनफैक्ट माँ बाप को भी थोड़ा सा वो एक साइड में रखती हैं कि सबसे ज़्यादा जो मेरा पति परमेश्वर है वही है मेरा। क्या कभी पति ऐसा करता है? पति किसी को भी नहीं छोड़ता है, वो सबको लेके चलता है। तो सबको लेके चलने की आपकी भी ज़रूरत है कि आप भी अपने पति को, जिस तरह से आपका पति एक relationship है, उसी तरह से बाकी की जो relationship है वो भी इम्पॉर्टेंट है। चाहे वो आपके माँ बाप हो, चाहे वो आपके भाई बहन हो, चाहे वो आपका प्यारा सा दोस्त ही क्यों ना हो, चाहे आपकी प्यारी सी सहेली क्यों ना हो, सबको जितना वो डिजर्व करते हैं उतना टाइम आप सबके लिए दें। क्योंकि एक ऐसा टाइम आ जाएगा ना जहाँ पर आप सिर्फ और सिर्फ मम्मी और पत्नी बन के रह जाइएगा, उस टाइम पे इतनी ज़्यादा तकलीफ होगी, इतनी ज़्यादा तकलीफ होगी कि मैंने उस रिश्ते को क्यों छोड़ दिया।
मैंने अपनी हर बात उनको क्यों बता दी? डेडिकेशन के नाम पे, लॉयल्टी के नाम पे मैंने हर कुछ बता दिया, लेकिन आपको वहाँ से वो सारी चीज़ें नहीं मिलने वाली हैं। तो याद रखना दोस्तों, एक बात जो कि दिल से निकली है कि अपनी मैच्योरिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप खुद लो। पांचवी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने पैरों पे खड़ा होना। जब अगर आप अपना कुछ रुपया अर्न करते हो, चाहे वो दस हज़ार रुपये हो, बीस हज़ार रुपये हो, तीस हज़ार रुपये हो, तो चाहे पति कितना भी लाखों कमाए, आप अपने नज़र में हमेशा ऊपर उठोगे। आपकी सोच की वैल्यू होगी, आपके जो काम करने का तरीका उसकी वैल्यू होगी। और सिक्स्थ चीज़ है कि आपके बात की वैल्यू होनी चाहिए। अगर आपने बहुत ज़्यादा आपको बकवास नहीं करनी, पूरे टाइम पूरे टाइम चैटरिंग नहीं करनी है, इससे आप अपने मैच्योरिटी के लेवल को कम कर रही हैं, अपनी इंपॉर्टेंस को कम कर रही हैं। आपको करना क्या है कि जो आप बात बोलो हस्बैंड से, बिल्कुल मैच्योरिटी के साथ बोलो। जो चीज़ें आप बोल रहे हो उनमें हंड्रेड परसेंट सच्चाई होनी चाहिए, ताकि वो इंसान झूठ बोलते के समय, अगर आपका हस्बैंड छोटी छोटी बातों पे अगर झूठ बोल रहा है, वो खुद शर्मिंदा हो जाएगा कि इस लड़की को मैंने क्यों धोखा दिया, या फिर या मैंने इसको क्यों डिच कर रहा हूँ, मैं छोटी छोटी बातों पे क्यों डिच कर रहा हूँ, जबकि ये बिल्कुल सच बोलती है। वो खुद ही शर्मा जाएगा, उसके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं होगी कि वो आपको डिग्रेड करके देखेगा। तो अपनी बातों पे स्टैंड लेना सीखिए। आप कहीं जा रहे हो या आप कुछ कर रहे हो या फिर आपकी जो अहमियत है वो भी इम्पोर्टेंट है, ये बात आप लिख करके ले लो। और जो बात आप बोल रहे हो आपकी बात में हंड्रेड परसेंट सच्चाई होनी चाहिए। अगर बात के अंदर अगर कंट्राडिक्शन रहेगा तो वो सामने वाला खुद ही आपको ना टेक it granted लेगा, अरे तुम्हारे तो आदत ही है, तुम झूठ ही बोल देती हो। यानी कि जब आप जिस पॉइंट पर सच भी बोलोगे ना, किसी को भी उसके ऊपर बिलीव नहीं होगा। तो राइट फ्रॉम the beginning आपको बिल्कुल सच बोलना है। आपने ये बात बोल दिया मतलब हाँ ये पत्थर की लकीर है, ये बिल्कुल हुआ है। कोई सेल्फ डाउट कभी भी ना हो, कोई सामने वाला आपको ये बिल्कुल ना आगे बोल के चल जाए कि नहीं इसकी तो आदत है झूठ बोलने की, ऐसा अपने आप को मत बनाइए। जितना ज़्यादा अपने आप को गर्त में गिराइएगा, सामने वाला पर्सन आपको और भी गर्त में गिरते हुए देखेगा। भले प्यार सबके बीच में होता है, किस पति पत्नी के बीच में प्यार नहीं होता है, किस दोस्तों के बीच में प्यार नहीं होता है, लेकिन अपनी कितनी वैल्यू बनानी है वो आपको खुद ही समझना पड़ेगा। एक हाउस वाइफ घुट घुट कर जीती हैं, बहुत ज़्यादा वर्क करती हैं, सब कुछ सोचती हैं, लेकिन अगर उनको शाम में ये सोचने सुनने के लिए मिले तुम करती ही क्या हो, तो वो जो बोल रहा है पर्सन उसकी इतनी मतलब कह सकते हैं ना कि गलती नहीं है, जितनी गलती उस बात को उन्होंने बोला क्यों, आपने उसको इतना छूट दिया या आपने उसको इस तरह का बनाया कि वो ये बात बोल सकता है। मेरे बात पे गौर करिएगा, बहुत ही काम की बातें बता रही हूँ, ये बहुत काम आने वाली है। मेरे बाकी वीडियोस भी देखिए, आपको हेल्प करेंगे। Thank you so much for watching.